नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल success2u पर। दोस्तों अभी अभी यूनिवर्सिटी के बीए बीएससी बीकॉम के छात्रों के रिजल्ट को लेकर बहुत बड़ा मामला सामने आया है। आप सभी का जो रिजल्ट है वो क्यों नहीं आ रहा है, किस वजह से नहीं रिजल्ट घोषित किया जा रहा है, जिन भी छात्रों का अभी तक रिजल्ट नहीं आया है उनका कब तक घोषित किया जाएगा। तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे आप लोगों को मामला पता चल सके कि हाँ वाकई में मामला क्या है जो रिजल्ट नहीं घोषित किया जा रहा है, किस वजह से इतना डिले हो रहा है। एक रिक्वेस्ट है, सभी यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए महत्वपूर्ण वीडियो है, जरा तीन मिनट टाइम दीजिएगा बस, आपसे ज़्यादा हम टाइम नहीं लेंगे क्योंकि आपका भरोसेमंद चैनल है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपको सही जानकारी मिल सके छोटी सी वीडियो में। तो एक रिक्वेस्ट है कि कुछ मत करिए, वीडियो मत लाइक करिएगा, आप लोग चैनल अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा, लेकिन वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि मैं चाहता हूँ आपको सही नॉलेज आप तक पहुँच सके, बस इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। ठीक है, तो बात शुरू करते हैं। सभी छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है, मत सोचिएगा यहाँ पर लखनऊ यूनिवर्सिटी लिखा है तो लखनऊ यूनिवर्सिटी के लिए है, क्योंकि आप सभी का भी रिजल्ट नहीं आया, आप चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी को हो। ठीक है, तो ध्यान से सुनिएगा। इसमें लिखा है कि लखनऊ यूनिवर्सिटी के इन यूजी पीजी के स्टूडेंट का नया संकट, कहीं यूं ही ना बीत जाए सात नवंबर की तारीख। पूरा मामला समझ में आएगा तब जब आप वीडियो को पूरा देखेंगे तब, क्योंकि पूरी जानकारी आपको तभी मिल पाएगी। लिखा है कि शुल्क प्रतिपूर्ति के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख सात नवंबर है और अभी तक अधिकांश यूजी और पीजी यानी कि बीए बीएससी बीकॉम और एमए एमएससी एमकॉम के द्वितीय सेमेस्टर के परिणाम जारी नहीं हो चुके हैं। ठीक है, अभी द्वितीय सेमेस्टर के रिजल्ट नहीं आए हैं। पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन में कई दिक्कतें आ रही हैं। देखिए, जब अभी यूजी पीजी के रिजल्ट ही नहीं आए हैं तो पोर्टल में दिक्कत आएगी, क्योंकि अगर कोई छात्र थर्ड सेमेस्टर के लिए अप्लाई करेगा तो वो हो नहीं पाएगा, इसलिए पोर्टल में दिक्कत आएगी। ठीक है, और साथ-साथ में रिजल्ट नहीं आ रहा है उसमें भी पोर्टल में दिक्कत आ रही है। ठीक है, इस वजह से। ठीक है, तो मामला पूरा पोर्टल को दे रहे हैं यूनिवर्सिटी वाले कि पोर्टल में कोई दिक्कत है, और छात्र जब देखेंगे तो वो यही कहेंगे कि हाँ पोर्टल में दिक्कत है। ओके, अगला मामला हम आपको दिखाते हैं, इसी में कहा है, लखनऊ विश्वविद्यालय समेत इससे समृद्ध सभी डिग्री कॉलेजों में यूजी पीजी यानी कि बीए बीएससी बीकॉम व एमए एमएससी एमकॉम के विद्यार्थी के शुल्क पूर्ति, ठीक है, प्रति पूर्ति पर संकट आ गया है। शुल्क प्रतिपूर्ति के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख सात नवंबर है, यानी कि लास्ट डेट इन्होंने सात नवंबर रखी है कि आप सभी अपनी फीस जो है वो सात नवंबर तक दे दें, जिससे आप लोगों को नेक्स्ट ईयर में आवेदन मिल, मतलब कि नेक्स्ट ईयर में एडमिशन मिल सके। ठीक है, शुल्क पूर्ति के आवेदन के लिए अंतिम तारीख सात नवंबर है और अभी तक अधिकांश यूजी पीजी यानी कि कोई भी छात्र का भी रिजल्ट नहीं आया लगभग यूनिवर्सिटियों में। ठीक है, जितने भी भारत में है, ठीक है, कुछ का छोड़कर और किसी में भी रिजल्ट नहीं आया है। यूजी और पीजी द्वितीय सेमेस्टर के परिणाम नहीं जारी हो सके हैं।
ठीक है, इसके साथ ही पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन में विद्यार्थियों को कई तरह की परेशानियों को सामना करना पड़ रहा है, जिससे नया आवेदन और रिन्यूअल में मुश्किल आ रही है। यानी कि बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो स्कॉलरशिप के लिए आवेदन कर रहे हैं, तो स्कॉलरशिप आवेदन कहाँ से हो? यदि अगर आपका सेकेंड सेमेस्टर का रिजल्ट नहीं आया है तो आप किस बेस से अपना स्कॉलरशिप भरेंगे, यानी कि वजीफा वाला फॉर्म भरेंगे, या फिर रिन्यूअल किस हिसाब से करेंगे? अभी आपका रिजल्ट ही नहीं आया तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपके पिछले सत्र में कितने नंबर मिले हैं और आपकी कितनी फीस है, ठीक है, यानी नेक्स्ट ईयर में थर्ड सेमेस्टर में, ठीक है। तो ये इस सारी सामना करना पड़ा छात्रों का। और देखते हैं, लिखा है कि द्वितीय सेमेस्टर का परिणाम नहीं आने, ध्यान दीजिएगा, द्वितीय सेमेस्टर का परिणाम नहीं आने से छात्रों को काफ़ी समस्याओं को सामना करना पड़ रहा है। मेन पॉइंट ध्यान दीजिएगा, लिखा है कि द्वितीय सेमेस्टर का परिणाम नहीं आने से द्वितीय तृतीय सेमेस्टर के विद्यार्थी आवेदन करने में असमर्थ हैं, यानी कि द्वितीय का नहीं आया तो तृतीय में कैसे आवेदन करेंगे। छात्र छात्राओं के पास बिना परिणाम के आवेदन करने का विकल्प है, लेकिन परिणाम जारी होने से पूर्व विश्वविद्यालय और कॉलेज में तृतीय सेमेस्टर की फीस जमा नहीं हो रही है और बिना फीस के आवेदन संभव नहीं है। द्वितीय सेमेस्टर की अधिकांश परीक्षा सितंबर के अंतिम सप्ताह में खत्म हो चुकी थी, लेकिन परिणाम अभी तक जारी नहीं हुए। समाज कल्याण विभाग दो बार आवेदन के लिए तारीख बढ़ा चुका है, ठीक है, दो बार, यानी कि जो स्कॉलरशिप जो भी डिपार्टमेंट हैंडल करता है, जहां से पैसा आप लोगों को भेजा जाता है, वो डिपार्टमेंट अभी तक दो बार आवेदन की जो तिथि है वो बढ़ा चुका है कि छात्र का अब यूनिवर्सिटी रिजल्ट घोषित कर दें, जिससे वो अगले साल में प्रवेश करके अपना जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है वो भर सके, ठीक है। देखिए अभी आपको पूरा इंटरेस्ट आएगा। यहाँ पर लिखा है कि वही उत्तर प्रदेश छात्रावृत्ति और शुल्क प्रतिपूर्ति योजना के पोर्टल स्नातक यानी कि B A B S C B com पाठ्यक्रम अभी तीन वर्षीय ही अपडेट है, जबकि एल यू में स्नातक स्तर पर एन आई पी लागू होने के बाद पाठ्यक्रम चार वर्ष का हो गया है, ठीक है। चार वर्ष का देखिए जो आपका स्नातक लेवल के हैं जो भी छात्र B A B S C B com वाले, वो यूनिवर्सिटी का जो पाठ्यक्रम वो चार वर्ष का कर दिया है, लेकिन जो वेबसाइट पे है वो अभी तीन ही वर्ष का दिखा रहा है, ठीक है। अपडेट ना होने पे छात्र असमंजस में है कि आवेदन स्वीकार होगा कि नहीं, अगर तीन साल का उस पर दिखा रहा है और आपने चार साल का कर दिया है, ठीक है, तो आवेदन किस प्रकार छात्र करें, अगर वो कर रहे हैं तो पता नहीं होगा या नहीं होगा, तो इसमें असमंजस है। समाज कल्याण विभाग के सीनियर असिस्टेंट अनुज कुमार सिंह ने कहा कि जिन छात्रों को समस्या आ रही है वो समाज कल्याण कार्यालय आ रहे हैं और उनका समाधान किया जा रहा है। स्नातक तीन से चार वर्ष का हो गया है, इसके लिए विश्वविद्यालय को एक पत्र भेजना होगा, जिसके बाद एनआईसी, ठीक है, एनआईसी से अपडेट की प्रतिक्रिया होगी। यानी कहने का मतलब यह है कि अगर आप समाज कल्याण को बताएंगे कि हमने चार वर्षीय कर दिया है, तो वो वहाँ पर अपडेट करेंगे पत्र के माध्यम से कि हाँ मैंने चार वर्ष का कर दिया, तो वहाँ पर चार ऑप्शन डाल देंगे वो लोग, जिससे छात्र सेलेक्ट करेंगे वो ऑप्शन।
तो ये प्रक्रिया करनी होगी यूनिवर्सिटी को। लिखा है बीए का विकल्प ही नहीं है। लखनऊ विश्वविद्यालय के बीए के छात्रों ने कहा कि पोर्टल पर बीए कोर्स का विकल्प ही नहीं, जिससे वे बीए के छात्र आवेदन ही नहीं हो पा रहे हैं, आवेदन प्रभावित हैं। ठीक है, इस बारे में लखनऊ यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार संजय मेधावी का कहना है कि जिन छात्रों का रिजल्ट नहीं आया उसकी रिपोर्ट मांगी गई है। प्रयास किया जा रहा है कि आवेदन की तारीख से पूर्व परिणाम जारी हो सके। इसके अलावा सरकार से हम आवेदन तिथि बढ़ाने की मांग करेंगे। यानी कि कहने का मतलब ये है कि प्रयास किया जा रहा है कि आप सभी का रिजल्ट जल्द से जल्द घोषित कर दिया जाए। इस समय यूनिवर्सिटी जितनी है सभी पर पूरी तरह फोकस किया जा रहा है और इनको टारगेट किया जा रहा है। ठीक है, और मीटिंग बैठा के और इन लोगों को थोड़ा खदेड़ा जा रहा है, यानी कि प्रेशर बनाया जा रहा है कि छात्रों का रिजल्ट क्यों नहीं घोषित कर रहे हैं आप लोग। तो आप लोग डोंट वरी, आप लोग थोड़ा चिंता मत करिए, आप लोगों का जो रिजल्ट है वो जल्द ही घोषित कर दिया जाएगा, क्योंकि लगातार फोर्स आ रहे हैं समाज कल्याण विभाग की ओर से। ठीक है, तो आज जैसे रिजल्ट आएगा हम आपको इन्फॉर्मेशन कर देंगे। आई होप आपको इससे आइडिया लगा होगा कि रिजल्ट किस लिए नहीं आ रहा है और कब तक आ गया आ जाएगा, ये आपको लग गया होगा। ठीक है, आइडिया तो ये लग गया होगा ना। तो आप लोगों को थोड़ा जस्ट वेट कर लेना है बस। ये सभी यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए था। ओके, आप अपनी यूनिवर्सिटी का नाम कमेंट में लिख दीजिएगा अगर कुछ पूछना चाह रहे हैं। अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखी तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो को लाइक करके जाइएगा, आपकी इच्छा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।